नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं prime tv. करते हैं शुरुआत नेशनल बुलेटिन के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में नागरिकता संशोधन बिल को मंजूरी मिल गई है। अब इस बिल को अगले हफ्ते संसद में पेश किया जा सकता है। इस बिल के अनुसार नागरिकता प्रदान करने से जुड़े नियमों में बदलाव होगा और अवैध प्रवासियों बगैर दस्तावेज के नागरिकता मिलेगी। वहीं इस बिल को उन्नीस सौ पचासी के असम करार का उल्लंघन बताकर विरोध हो रहा है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के प्रमुख के के सिवन ने एक बयान देते हुए कहा कि हमने नासा से पहले ही विक्रम लैंडर को ढूंढ लिया था। सिवन ने दावा किया है कि नासा से पहले हमारे ऑर्बिटर ने विक्रम लैंडर को ढूंढा था। इसकी जानकारी हमने अपनी वेबसाइट पर भी डाली थी। I N x media घोटाले के आरोपी पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम को सुप्रीम कोर्ट से सशर्त जमानत मिल गई है। चिदम्बरम बीते एक सौ पाँच दिन से जेल में बंद थे। जस्टिस आर भानुमति की अगुवाई वाली बेंच ने कहा कि चिदम्बरम कोर्ट के आदेश के बिना देश से बाहर नहीं जा सकते हैं। साथ ही वो इस मामले में मीडिया में कोई बयान या इंटरव्यू भी नहीं दे सकते हैं। भारत ने देर रात परमाणु से लैस पृथ्वी टू मिसाइल का सफल परीक्षण किया। सतह से सतह पर तीन सौ पचास किलोमीटर तक वार करके करने की क्षमता वाली पृथ्वी बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण उड़ीसा के बालासोर में सामरिक बल कमान ने किया। बता दें कि ये मिसाइल अपने साथ पाँच सौ से एक हज़ार किलोग्राम युद्ध सामग्री ले जा सकती है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने एक बार फिर से योगी सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने उन्नाव कांड को लेकर सरकार को घेरा है। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि उन्नाव मामले में सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया था कि पैंतालीस दिन में ट्रायल पूरा किया जाए। अस्सी दिन बीत चुके हैं, अभी तक ट्रायल पूरा नहीं हुआ। उन्होंने आगे लिखा कि महिलाओं के खिलाफ अपराध के मामलों में यू पी सबसे ऊपर है। अपराधियों के खिलाफ मामले ही नहीं दर्ज होते। दुनिया की दिग्गज टेक कंपनी गूगल के मुख्य अधिकारी सुंदर पिचाई का प्रमोशन हो गया है। गूगल ने सुंदर पिचाई को पेरेंट कंपनी अल्फाबेट का सी ई ओ नियुक्त किया है, क्योंकि कंपनी के सह संस्थापक सर्गी ब्रिन ने किसी कारणवश इस पद को छोड़ दिया था। हालांकि नए बदलावों के बाद सर्गी ब्रिन और दूसरे सह संस्थापक लैरी पेज कंपनी के शेयरधारक और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में शामिल रहेंगे। हैदराबाद गैंग रेप और हत्याकांड मामले को लेकर दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल जंतर मंतर पर आमरण अनशन पर बैठी थी, लेकिन अब वो राजघाट के सामने पंडाल लगाकर प्रदर्शन कर रही है। जगह बदलने पर स्वाति मालीवाल ने कहा कि ये पहली बार नहीं है। जब मैं पिछली बार यहाँ बैठी थी तब दसवें दिन कानून बन गया था, तब हमारी जीत हुई थी। इस बार फिर मैं धरने पर बैठ रही हूँ। मेरी अपील है कि ज्यादा से ज्यादा लोग राजघाट पर आएं। मैं चाहती हूं कि लोग अपने बेटों से बात करें। बेटियों को बहुत हिदायत दे दी। मुझे जंतर मंतर पर बैठना था, पुलिस डर गई।
कांग्रेस ने I N x media धन शोधन मामले में पार्टी के वरिष्ठ नेता पी चिदम्बरम को जमानत देने के उच्चतम न्यायालय के फैसले का स्वागत किया और कहा कि सच की आखिरकार जीत हुई। हालांकि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता शशि थरूर ने कहा कि न्याय में देरी अन्याय है, ये काफी पहले ही मिलना चाहिए था। पूरे देश में आज भारतीय नौसेना दिवस मनाया जा रहा है। आज ही के दिन साल उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाक युद्ध के दौरान नौसेना ने पाकिस्तान के कराची बंदरगाह को बर्बाद कर दिया था। इस युद्ध में शहीद हुए जवानों की याद में नौसेना दिवस मनाया जाता है। इस मौके पर पी एम मोदी ने भी ट्वीट कर देश को नेवी डे की बधाई दी है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आर एस एस की नजरें अब भारतीय मूल के दिवंगत और नोबेल पुरस्कार विजेता पी एस नायपाल पर है। संघ से जुड़े एक संगठन ने बाबरी विध्वंस के दिन छह दिसंबर को उनकी कृति पर चर्चा के बहाने बड़े कार्यक्रम का आयोजन किया। इस कार्यक्रम में संघ के वरिष्ठ नेता इंद्रेश कुमार, सांसद सुब्रमण्यम स्वामी और अखिल भारतीय संत समिति के महामंत्री जितेंद्रानंद सरस्वती शिरकत करेंगे।